2024 के चुनावों में जो आने वाले हैं, तो उसमें क्या हम Mamata Banerjee और आपका कोई बड़ा रोल देखने को मिल सकता है?
देखिए, अभी बहुत अर्ली डेज हैं, बहुत जल्दी बाजी होगी उसके बारे में कुछ कहना, लेकिन मैं मानता हूं कि जितने विपक्षी दल हैं उनको इकट्ठे आना चाहिए और इकट्ठे आकर उन्होंने दो सौ च-, दो हज़ार चौबीस में Bharatiya Janta Party का नेशन वाइड पूरे मुल्क में मुकाबला करना चाहिए। और ऐसे भी ये तो एक हिलती डुलती सरकार आज के दिन है, प्रधानमंत्री जी की छवि आज मिट्टी में मिल गई है, तो इसीलिए पहले जो हम लोग नारा लगाते थे हिलती डुलती सरकार को एक धक्का और दो, तो एक मामूली धक्का भी अगर दिया विपक्ष ने 2024 में तो ये सरकार चली जाएगी, दोबारा सत्ता में नहीं लौटेगी,
दोबारा सत्ता में नहीं आएगी। और जो 2022 में यानी कि जो अगले साल कुछ छह सात राज्यों में चुनाव आने वाले हैं, उसमें आपको क्या स्थिति बनती नजर आती है? क्या जो मौजूदा स्थिति है उससे जो मौजूदा सरकार है यानी कि Bharatiya Janta Party, क्योंकि ज्यादातर जो प्रदेशों में चुनाव होने उसमें Bharatiya Janta Party की ही सरकार है, तो क्या उसे ये स्थिति डेंट पहुंचाएगी?
देख देखिए, सबसे महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश का चुनाव, उत्तर प्रदेश विधानसभा का चुनाव जो 2022 में होगा। और अभी जो पंचायतों के चुनाव हुए हैं जिसमें Bharatiya Janta Party की करारी हार हुई है, और अभी जो टोटल मिसमैनेजमेंट है Corona के सिचुएशन का योगी सरकार के द्वारा और योगी जी के द्वारा, तो मुझे नहीं लगता है कि उत्तर प्रदेश की जनता उनको दोबारा सत्ता में वापस लाएगी। Bharatiya Janta Party 2022 में उत्तर प्रदेश हारेगी और वही एक बड़ा आ, रास्ता दिखाएगा दिल्ली के का कि 2024 में दिल्ली में उनको कैसे हरा।
जी आप यशवंत जी, मैं चलते चलते कुछ दर्शकों के भी प्रश्न है वह लेना चाहता हूं। ये अमित गोयल हैं, वो पूछ रहे हैं क्या निर्मला सीतारमण जीएसटी के सरलीकरण की जगह इसे और जटिल नहीं बना रही? जीएसटी ऑडिट समाप्त करना ये तर्क देकर कि इससे करदाताओं पर फीस का भार पड़ रहा है, पारदर्शिता के लिए कहां तक उचित है?
नहीं, मुझे फिर से बताइए क्योंकि मैं ये
जी मैं दोबारा कहता हूं, ये अमित गोयल हैं, पूछ रहे हैं क्या निर्मला सीतारमण जीएसटी के सरलीकरण की जगह इसे और जटिल नहीं बना रही हैं?
हाँ।
पहला प्रश्न। फिर उसी के साथ ये लिखते हैं जीएसटी ऑडिट समाप्त करना यह तर्क देकर कि इससे करदाताओं पर फीस का भार पड़ रहा है, पारदर्शिता के लिए कहां तक उचित है?
देखिए, मैं मानता हूं कि जीएसटी शुरू में ही जटिल बना था। जीएसटी में बहुत सुधार की आवश्यकता है। वित्त मंत्री महोदया जो हैं वो सुधार की तरफ नहीं बढ़ रही हैं और इन्होंने ठीक सवाल पूछा कि वो ज़्यादा जटिल इसको बना रही हैं और ऑडिट तो होना ही चाहिए, क्योंकि जीएसटी में लोग जो हैं वो बहुत बहुत करों का अवॉइडेंस हो रहा है, लोग कर नहीं दे रहे हैं और हम एक डेढ़ लाख के बीच में अटके रहे हैं महीना दर महीना, ये उचित नहीं है। तो इसलिए जीएसटी में सरलीकरण की बहुत आवश्यकता है और वित्त मंत्री उस तरफ ध्यान नहीं दे रही।
जी, एक और ये प्रश्न है इनका, मोहन गर्ग जी का, पूछ रहे हैं, instead of distributing 2000 to each farmers, this big amount should be spent on vaccination and health care infrastructure.
नहीं, इसको हम उससे तुलना नहीं करेंगे कि फार्मर्स के ऊपर आप क्यों खर्च कर रहे हैं, और भी बहुत फिजूल खर्ची है सरकार में, उसको कम करके और हम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए और वैक्सीनेशन के लिए पैसे इकट्ठा कर सकते हैं। वित्त मंत्री महोदया ने खुद कहा है कि पैंतीस हजार करोड़ रुपया उन्होंने वैक्सीनेशन के लिए उपलब्ध कराया है, तो हम पहले उसको खर्च कर लें, ज़रूरत हो तो जैसा हम रक्षा मामले में कहते हैं कि भाई जितनी ज़रूरत होगी उतना हम खर्च करेंगे। आज के दिन हमें वैक्सीनेशन के मामले में कहना चाहिए कि पूरे देश में मैं मानता हूं कि सबको फ्री एंड कंपलसरी टीकाकरण होना चाहिए, वैक्सीनेशन होना चाहिए फ्री एंड कंपलसरी। और लोग, हम अपना टीम बनाएं और टीम बनाकर घर-घर लोग जाएं और वहां पर वैक्सीनेशन दें लोगों को, नहीं लेना चाहते हैं तभी उनको वैक्सीनेशन देने का काम हमें करना चाहिए और मुफ्त में करना चाहिए।
मुफ्त में करना चाहिए, यानी कि जिस तरह से हम वैक्सीन, वैक्सीनेशन के लिए लोगों को बुलाते हैं, सेंटर पे लाइन लगवाते हैं और फिर उसके बाद डंडे मार के भगा देते हैं, उसकी जगह वैक्सीन को लोगों के घरों तक पहुंचना चाहिए। आ, एक और लास्ट क्वेश्चन मैं लूंगा, पीएम अटल जी और पीएम मोदी जी में क्या फर्क है, क्या समानता है?
उतना ही फर्क है जितना आसमान और जमीन में है। मैं एक शब्द एक वाक्य में अगर आपको बताऊं, मैंने कहीं लेख में लिखा भी था और डेरेक ओब्रायन ने राज्यसभा में उसको कोट भी किया था। मैंने कहा अटल जी को ऑप्शन में विश्वास करते थे कि भाई इसको अपनी तरफ मिला लो, मिलाकर आगे बढ़ो। मोदी जी कॉन्क्वेस्ट में, विजय में विश्वास करते हैं कि अगर वो है तो उसके ऊपर विजय प्राप्त करो, उसको हराओ, उसको कुचलो। और आप देखिए कि अटल जी के की सरकार में 22 दलों का की सहभागिता थी, कोएलिशन था 22 दलों का।
Bharatiya Janta Party के सबसे पुराने जो सहयोगी दल रहे हैं वो अकाली दल और शिवसेना रहे। ये दोनों आज Bharatiya Janta Party से अलग हो गए। क्यों अलग हो गए? क्योंकि Modi जी का स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग जो है उसमें वो किसी और को टॉलरेट ही नहीं कर सकते, किसी और के लिए स्पेस ही नहीं है, केवल उनके लिए वो स्पेस है और उनके चहेतों के लिए वो स्पेस है, इसलिए ये लोग छोड़कर चले गए। तो Bharatiya Janta Party आज के दिन जो है और Modi जी का जो नेतृत्व है वो बहुत अलग है, बहुत डिफरेंट है वाजपेयी जी की स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग और वाजपेयी जी के नेतृत्व से।
जी, तो मैं समझता हूँ सभी लोगों के अपने प्रश्नों के जवाब भी मिल गए होंगे। यशवंत जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, क्योंकि आज की तारीख में आप जैसे नेताओं की जरूरत है जो लोगों के विचारों को समझ सकें और बता सकें, क्योंकि कई बार लोगों को यह भी नहीं समझ में आता है कि उनके लिए अच्छा क्या है और गलत क्या है। ये भी बताना हमारा फर्ज है, आपका फर्ज है, सब लोगों का फर्ज है। अदरवाइज हम सब जानते हैं कि जो चाहे किसी भी पार्टी के IT sales हो, चाहे कांग्रेस के हो, चाहे BJP के हो, चाहे किसी के, सभी के, किसी के छोटे और किसी के बड़े हैं, कोई किसी तरह से काम करता है तो उन्हीं फैक्ट्स, जो फैक्ट्स नहीं होते हैं उनको लेकर लेकर लोग बहस करते हैं। तो हमें लोगों को सच्चाई से भी अवगत कराना जरूरी है और जिस तरह से आपने कहा, हम सबको इसके लिए आगे आना ही पड़ेगा। यशवंत जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत धन्यवाद।